आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो, उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Hi students, our question is What do you mean by negative interactions between species? Name the type of interactions involved in following examples Control of mosquito larva by gambusia fish Algae and fungus association in lichens सबसे पहले आपके negative interactions की तो जो आपके negative interactions हमें देखने को मिलती है अगर हम बात करते हैं इनके बारे में तो क्या होता है आपके organisms जो होते हैं या हम बात करते हैं organisms के अंदर जो आपके species होती है जब आपकी कोई भी particular दो species के बीच में हमें ऐसी interaction देखने को मिलती है जिसकी वज़े से उन species को कोई ना कोई harm हो रहा हो तो ऐसी harmful interaction को हम क्या बोल देते हैं आपकी negative interaction बोल देते हैं अब अगर हम बात करते हैं हमारे पास दो ऐसे examples दे रहे हैं हमसे पूछ रखा है कि इस तरह की interaction को हम क्या बोलती है सबसे पहला है आपका control of mosquito larva by gamboosia fish तो आपका जो एप है अब हम बात करते हैं gamboosia की तो ये क्या करते हैं ये जो fish होती है ये आपकी carnivorous fish होती है जो आपकी particularly feed करती है किसके उपर ये feed करती है आपकी mosquito larva के उपर तो इस तरह की particular species में हमें क्या देखने को मिलता है कि ये जो species होती है इनमें हमें देखने को मिलता है कि आपका population interaction जो होता है उसको हम बोल देते हैं predation क्योंकि इसको larva को नुक्सान हो रहा है और इसको मारा जा रहा है तो ये predation होता है और गंबूसिया फिस आपकी एक क्या है ये आपकी एक predator है अब हम बात करते हैं आपका फर्दर अगर हमारे question के second part की अगर हम बात करते हैं तो second part हमें दे रखा है कि algae and fungus association in lichans तो lichans जो होते हैं वो आपका एक population interaction का बहतरीन example है जिसमें हमें symbiotic association देखने को मिलती है दो different organisms में जिसको हम क्या बोलते हैं जिसको हम mutualism के नाम से भी जानते हैं जिसमें आपकी algae और fungus है वो दोनों ही क्या होती है both benefited होती है एक दूसरे से तो दिये गए question के according आपका ये answer होता है symbiotic association mutualism विद इस थेंक यू